हेलो सेटी पीजी एस्प्रेंट्स कैसो आप सब आई हो बहुत अच्छे और मस्त होंगे सो फाइनली आप लोग का एंसर की आ चुका है और मुझे उमीद है कि आप सभी लोगों ने अपना एंसर को बारी-बारी से मैच कर लिया होगा दोसों के बीच में है तो आप समझ लोग कि आप एक एवरेज इस्ट्रेंट की गिंती में हो और आपको एक ठिक ठाक इनवर्सिटी मिल जाएगा अब बहुत सारे लोग सुचते हैं कि मैं UPSC क्लियर कर लूँ लेकिन करते कितने लोग हैं 0.06% लोग ही UPSC क्लियर कर पाते हैं तो इस मोटिवेशन के साथ आगे बढ़ो और लाइफ में कुछ अच्छा करो बाकी दोस्तों आपका जो रिजल्ट है वह maximum possibility है कि 3rd week of April में आ जागा और दोस्तों अगर इस बीच में नहीं आता है तो 20 तारिक से लेकर के 25 तारिक के बीच में आपकी रिजल्ट आ जाएगी और फिर उसके बाद आपका 1st week of माई में कॉंसलिंग की प्रोसेस स्टार्ट हो जागी और इन्वर्सिटी में आप रिजिटेशन कर पाओगे अब कॉंसलिंग में जाने से पहले आप लोगों के पास बेसिक डोकुमेंट होना बहुत जोररी है और फिर जो कमपलसरी डोकुमेंट्स है मैं उनका नाम आपको बता दे रहा हूँ और आप कोसिस करना को उन सारी डोकुमेंट्स को आगे से वेरिफाइड करके रखना अप इनका स्कास्ट नहीं है वह रिजर्वेशन सर्टिफिकेट रख लेना और दोस्तों इसके साथ अपना छे फोटो कॉपी जरूर रख लेना और दोस्तों यह जो सारी डोकुमेंट्स है इनका दो दो फोटो कॉपी करवा करके जरूर रखे रहना और दोस्तों इसके साथ जो और सिटी का नाम बता दूगा जहांप आप एडिमिशन ले सकते हो और दोस्तों अगर आप चैनल पे नहीं हो तो प्लीज भाई को सस्क्राइब कर लेना तक ही मैं आपके लिए ऐसी अपडेट लाती रहूं और अगर आप लोग सस्क्राइब नहीं करोगे तो मैं तो वीडिय आप तक नहीं पहुँच पाएगे इसलिए जल्दी से भाई को सस्क्राइब कर लो बहुत बहुत धन्यवाद